नमस्कार साथियों, आज मैं आप सभी को बताने वाले हूँ भारत के रिगवैदिक काल के बारे में और रिगवैदिक काल के पुर्व वैदिक काल के समाज, अर्थ विवस्ता, धार्मिक और राजनीतिक विवस्ता के बारे में मतलब पूर्व वैदिक कालु में भारत का इतियास किस प्रकार का था, समाज किस प्रकार का था, तो सबसे पहले में पताओ उसकी समाज पूर्व वैदिक कालु का जो समाज था, वह यहां औरी जन्जातिय समाज था यहाँ पर एक विवस्थित परिवार, समाज, ग्राव, राज्य के और धार्ना विविक्सित नहीं होई थे इसके बावजूद लोग एक समू में रहते थे यहाँ पर एक आपसी भाईचारे की भावना थे इसके बावजूद यह समाज युद्धिप्रिय समाज भी था और यह समाज अनेक रूपों से अपने विकास के लिए सततकारे भी किया इस समाज में नारियों का सम्मान था इस समाज में बाल भीवा, बालिकावद, पर्दा प्रथा, आधी चैसी समस्याय नहीं थे नारिया भी पुर्सों के समान कारी करती थी नारियों को भी सम्मान धिया जाता था इस समाज में जाती जन जाती के आधार पर अभी समाज बटा हुआ नहीं था यह समाज एक गौरपूर समाज की रूप में जाना जाता था, जहां पर अभी किसी प्रकार के भेद भाव की समस्या उत्पन नहीं हुई थी, इस समाज में कई प्रकार बहुदेवादी देउताओं का पूजा जाता था, चाहे वो अंत्रिच के देउता हो, भूमि के देउता पतु हिंसा, बली प्रथा, विद्यमान भी नहीं था, यज्य एक व्यज्यानिक रूप से किया जाता था, इस समाज की जो राजवेवस्था थे, कि यहां पर एक राजा होगा, उसका जो राजस्व का उद्गरहड होगा, राजा का क्या नियंतर होगा, वो इस पस्ठ नही है, बावजूद यहां का जो राजवेवस्था है, वो अधभूत था, क्योंकि यहां पर सभा समिती विद्दत जैसे संस्थाय विद्द्यमान थी, जिनके चरिये राजवेवस्था का क्रियान्वेल सबकुसल किया जाता था, यहां का समाज एक गौरव साली समाज था, क्योंकि यह एक तंतुलित समाज था, यहां की जो अर्चवेवस्था थी, वो मुख्यता प्रात्मिक छेतर से सम्बंदी थी, यहां पर पसुपालन क्रिसी का बाहुले था, और यहां भी देखा जाता था कि नित्य इस समाज ने एक नया प्रियोग किया है, इस नित्य प्रियोग के कारण ही लोहे का आविस्कार हुआ, लोहे के आविस्कार के साथ यह समाज उत्तरवैदिक काल में पहुचा, यानि अब मैं आपको बताने वाली हूँ, उत्तरवैदिक काल, मतलब लोहे ने किस प्रकार रिगवैदिक काल को पूर्वैदिक काल और उत्तरवैदिक काल में बाट दिया, क्योंकि लोहा का आविसकार वैदिक काल के समाजिक, धार्मिक, आर्थिक, राजनितिक सभी दिसाओं को एक अलग आयाम देया जिसके कारण यह समाज दो रूपों से बट गया पूरवैदिक काल और उत्तरवैदिक काल लोहेक आविश्कार के साथ क्रिसी में व्यापक रूप से लोहे का पावड़ा हल आधी का प्रयोग किया जाने रगा जिसे एक अतिरेक उत्पादन हुआ अतिरेक उत्पादन के कारण अतिरेक राजस्तु का स्रिजन हुआ अतिरेक राज़त्य Tiffany उने अर्थ वेवस्था में एक सकरात्मक फलप्रदान किया और लित्य अर्थ वेवस्था एक नए उछाई के और पहुचा अर्थ वेवस्था के उछाई पर पहुचने के कारण जो बुध्धी चिवित्यों उनको समय मिला और समय मिलने के साथ उन्होंने अपने समाज के विकाज के लिए कारे किया इसी के साथ यह समाज धीरे धीरे नगरी करण की ओर अग्रसर होने की ओर उनमुक हुआ इसी समाज में आवासिय सन्रचना बदनने लगे इसी समाज में लुहे के आविसकार ने अनेक प्रकार के धातु विज्ञान को जनम दिया इसी समाज ने विज्ञानिक सोच को भी बदला लेकिन साथ में भारत में पहली बार रूटी वादी, संकिड, विरासत जिसे नहीं कहा जा सकता है जो निंदनी है उसका भी जनम इसी समाज में हुआ आवबहा था जाती जन जाती के आधार पर भारतिय समाज का बिभाजन तो वहीं दूसरी तरब देश के आधी आबादी यानिक मैलाओ के विस्तिती इस समाज में अब दैनी होना प्रारंब हुआ अब नारी को वह अधिकार नहीं मिला जो के पूर्व उत्तरवैदिक काल में मिल रहा था अब नारी धीरे धीरे परदा प्रथा बाली का वद्थ के साथ साथ अनेक समस्याव के और उन्हुक होती जिसके कारण समाज का आधा तपका पिकलांग हो गया और उसके कारण हमारे देश की प्रगती पर एक प्रत्रचिन लग गया आप को बताना है कि यह जो पल था हम सभी के लिए बहुत ही खास भी रहा क्योंकि इस समय की तिहास बदल रहा था अर्थ विवस्ता बदल रहा था राज विवस्ता बदल रहा था अस सभी दिसाई बदल रही थी और समाज की जो सन्रचनात्मक बदल रहा था और भारत उत्तरवैदिक काल में आते आते अनेक बिशेश्ताओं से भी युक्त हुआ इस प्रकार आज हम जाने किस प्रकार वैदिक काल में भारत उत्तरवैदिक काल और पूर्वैदिक काल के बिभाजन को समेठते हुए समाजिक आर्थिक राजनेतिक प्रसात्निक धार्मिक आधी रूप से बेखसित हुआ इसी के साथ मैं सीमा गुपता आप सभी से बिदा लेती हूँ नमस्कार धन्यवाद